नमस्कार मेरे प्यारे किसान साथियों, स्वागत है आपका आपके ही अपने YouTube channel Sadabad kesari पर। मैं हूं सोनू चौधरी। किसान साथियों, ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा धमाकेदार रहने वाली है और इस वीडियो के धमाके की गूंज जो है हर व्हाट्सएप, हर हर फेसबुक और हर उस किसान तक पहुंचनी चाहिए, हर उस कोल्ड मालिक तक और हर उस व्यापारी और कारोबारी तक पहुंचनी चाहिए। सुनाई भी देनी चाहिए कि आलू में बहुत बड़ा जो है धमाका अब जो है अप्रैल माह में होने वाला है और इस धमाके की गूंज हर उस व्यक्ति तक पहुंचनी चाहिए जो उस आलू में से चार पैसे कमाने की चाहत रखते हैं और सपने सजोए बैठे हैं कि आलू जो है चौबीस सौ रुपये प्रति कट्टा पार हो जाए और हमारा जो है कुछ जो तीन चार सालों से घाटा हम लोग जो उठा रहे हैं उसकी क्षतिपूर्ति हो जाए। तो इस वीडियो को देखने और सुनने के बाद में यकीनन आप कहे बिना नहीं रहेंगे कि सोनू भाई वास्तविक रूप से ज़मीन से उखाड़ कर ले आए। और इस वीडियो को देखने के बाद में जो आलू बेच चुके हैं, जो मंदड़ियाँ हैं और जो किसान विरोधी तत्व हैं, उनके तो सीने पर सांप लौट जाएगा। मरे हुए सांप की तरह इधर उधर डरे डरे मिलेंगे आप लोगों को। लेकिन इस बीच आप लोगों को एक बार फिर मैं बता देता हूँ कि ये सूचना आप लोगों तक पहुंचाना बेहद आवश्यक था, क्योंकि किसी भी यूट्यूबर ने जो किसान हितैषी होने का दम भरते हैं उन्होंने भी आपको ये जानकारी नहीं दी होगी। तो ऐसे में स्वास्थ्य गड़बड़ होने की वजह से 10 मिनट का समय निकालकर मैं आप लोगों के बीच में ये अति महत्वपूर्ण सूचना आप लोगों के साथ साझा कर रहा हूँ और आपसे हाथ जोड़कर निवेदन रहेगा, भाई मेरे इतना स्वास्थ्य गड़बड़ होने के बावजूद मैं आप लोगों के लिए जो इस लोग जो आप लोगों से आलू सस्ता खरीदने के लिए फ्राक में घूम रहे हैं, इनके मंसूबे में किसी कीमत पर भी नहीं पूरे होने दूंगा। और यही मैं चाहता हूं कि आप लोग सबसे ज़्यादा अपने सोनू चौधरी के साथ जुड़ें, क्योंकि सोनू चौधरी जो कहेगा वो दावे के साथ कहेगा, ठोक कर कहेगा, स्पष्ट तौर पर कहेगा और उसकी बात पत्थर की लकीर मिलेगी, इसे किसी का बाप नहीं बैठ सकता है। सोनू चौधरी आप लोगों से शुरुआत से ही कह रहा था, किसान साथियों आप ज़्यादा से ज़्यादा जुड़िए। आप लोगों से शुरुआत से ही कहा था सोनू चौधरी ने कि आलू खेत से आठ सौ हज़ार रुपये प्रति कट्टा बिकेगा, कोल्ड के गेट ग्यारह सौ बारह सौ से खुलेंगे और जो है आपका अप्रैल महीने में ही आलू जो है चौदह सौ का पंद्रह सौ का आंकड़ा पार कर जाएगा। वो सब आप लोगों के सामने आता जा रहा है। तो ऐसे में आप लोग बिना देरी किए अपने भाई सोनू चौधरी के साथ जुड़ जाइए। जिन किसान साथियों ने अभी तक अपना चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है वो फटाफट से सब्सक्राइब कर लीजिए, पास में ही बेल आइकन है इसे ऑल पर हिट कर लीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को लाइक दिया कीजिए, जिससे ऐसे ही ताज़ा तरीन अपडेट और सूचनाएं आप लोगों तक हम जो है निरंतर पहुंचाते रहें, जिससे आप लोगों को आलू के अच्छे रेट मिलें और जो है इन मंदड़ियों के किसान विरोधी लोगों के सपने पूरे ना होने पाएँ। इन्हें मरे हुए सांप की तरह ऐसे ही इनके फन को चलते रहना चाहिए। किसान साथियों देखिए, आप सभी को पता है कि मैं थोड़ा किडनी स्टोन की वजह से थोड़ा तबीयत जो है गड़बड़ है, लेकिन इतना भी नहीं है कि जो मैं इन लोगों के मंसूबों को पूरे होने दूं। अगर मेरी जान भी चली जाए ना कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन आलू किसानों का चौबीस सौ रुपये प्रति कट्टा बिकेगा, ये मैं दावे के साथ कह रहा हूँ, किसी का बाप नहीं रोक सकता है। इस वीडियो को देखने के बाद में किसान साथियों, सबसे पहले बड़ी धमाकेदार खुशखबरी से मैं शुरुआत करूंगा। भारत सरकार द्वारा अपना निकटतम जो आपने देखा था मालदीव, वहाँ पर आलू की बहुत ज़्यादा शॉर्टेज हो गई है। रूस ने हाथ खड़े कर दिए क्योंकि वहाँ पर भी आलू की कमी है, पाकिस्तान ने भी हाथ खड़े कर दिए, वहाँ पे भी कमी है, और जो और भी देश हैं उन लोगों उन उनके भी हाथ फैला के देख ली मालदीव ने, लेकिन कहीं से भी कोई राहत नहीं दिखी। तो भारत सरकार से मानवीय आधार पर ज़रूरी वस्तुओं को मांग की, लेकिन कहते हैं कि हमारे देश में अतिथि देवो भवो की परंपरा सदियों से चली आ रही है। तो किसा, किसानों की, आलू किसानों की, उन सब की जिन आलू से कुछ कमाना चाहते हैं, उन सभी की मनोकामनाओं को कहते हैं ना कि माता रानी की कृपा बरसने वाली है। मैं तो आप लोगों से शुरुआत से कह रहा था, चैत्र नवरात्र अभी लगने में आज जो है तीन तीन दिन का समय शेष है, लेकिन उससे पहले ही एक बड़ी धमाकेदार खुशखबरी आना शुरू हो गई मालदीव के लिए बहुत बड़ी क्वांटिटी में। 21, देखिए आप मेरे सामने देख लीजिए, आप इसे समझ सकते हैं, दो लाख पंद्रह हज़ार तीन सौ तीन मीट्रिक टन आलू एक बहुत बड़ी लार्ज क्वांटिटी में अनवरत रूप से सितंबर तक राशन में चाहिए। टेबल पोटैटो, कान खोलकर सुन लीजिए, राशन आलू जिसमें सैंतीस सत्तानवे चिप्स होना है, आपका पुखराज है, ख्याति है, हाइब्रिड सैंतीस सत्तानवे हॉलैंड, इसकी डिमांड है। इसके साथ ही कुछ और वेजिटेबल्स हैं, आपका खाद्य वस्तुएं हैं, उन सब की जो है सरकार ने जो है अनुमति दे दी है। अब इन मैं जब भी तो कह रहा था आप लोगों से कि जो जानकारी आपको सोनू चौधरी देगा वो यूट्यूब पर कोई भी नहीं दे सकता है। सब जो है आप लोगों को मनगढ़ंत सपने दिखाते रहेंगे, लेकिन यहाँ पर आप लोगों के साथ तन से, मन से, धन से और आज स्वास्थ्य गड़बड़ होने की वजह से भी आप लोगों के सामने खड़े होकर आप लोगों के सामने ये चीज़ दिखा रहा है सोनू चौधरी कि देखो आप लोगों के लिए माता रानी की नवरात्रों से पहले जो है कितनी बड़ी खुशखबरी यहाँ आ गई। इधर बांग्लादेश निर्यात हो रहा है, इधर मालदीव जा रहा है और जो है इधर जो है श्रीलंका के लिए जा रहा है। तो आलू में असीम संभावना है, आलू में बहुत ज़्यादा तेज़ी आएगी। और यहाँ का एक और मैं आपको बता दूँ, साउथ में आप सभी को पता चल गया है कॉलर ख़त्म हो चुके हैं। और जो है अब जिन लोगों के पास में आलू नहीं है या जो सस्ती दरों पर बेच चुके हैं या जो आलू खरीदने की चेष्टा कर रहे हैं, अब उनके सीने पर सांप जन लोट मार रहा है। अब जैसे आलू है ना, इस साल मैंने तो आप लोगों को पहले बोला बोल रखा है कि आलू इस साल सभी के सीने पर मूंग दलेगा, ऐसे छलनी करेगा इनके सीनों को कि ये जो है ज़िंदगी भर तक आलू का आशब्द भी भूल जाएंगे। और ये तभी संभव होगा जब आप सभी लोग अपने सोनू चौधरी के साथ जी जान से शिद्दत के साथ जुट जाओगे कि हाँ यही बंदा है जो हमारा हित चाह सकता है, बाकी और कोई नहीं है। और किसान साथियों, जब ये मालदीव की खबर सामने आई है, अखबारों में भी छपी है और जो है आज जो है डोजियर जारी हो गया है, यानी भारत सरकार द्वारा इसे जारी कर दिया गया है कि मालदीव जो है दो लाख मीट्रिक टन के आसपास जो है आलू जाएगा, तो इससे किसानों के चेहरे पर खुशी तैर गई। हालांकि अभी ज़्यादातर किसानों को इसके बारे में सूचना नहीं मिली है, तो ऐसे में सोनू चौधरी के माध्यम से ही अब ये सूचना जो है सर्कुलेट होगी। और ये सर्कुलेट इतना कर दीजिए कि किसान साथियों, हर उस व्यक्ति जो चार बीघा करता है या एक बीघा भी आलू करता है उस तक पहुंचे। कोई भी व्यक्ति उसका आलू जो है हज़ार बारह सौ रुपये से नीचे ना खरीदने पाए। भाई ये हमारी एक नैतिक ज़िम्मेदारी बनती है कि जब आलू हम जो है अपने अच्छी क्वालिटी का आलू चौबीस सौ या तीन हज़ार रुपये प्रति कट्टा बेच सकते हैं तो जो है इसे भी, इनका भी आलू जो है बारह सौ, चौदह सौ रुपये प्रति कट्टा बिकना चाहिए। एक मजदूर जिसने मजदूरी करके, जिन्हें खेतों में बीन बीन के पीछे से जुताई करने के बाद उन्होंने भी दस पंद्रह कट्टे रखे हैं, उनको भी इसका हक मिलना चाहिए। मिलना चाहिए कि नहीं मिलना चाहिए? हर उस व्यक्ति को मिलना चाहिए। और किसान साथियों और सभी लोग जो आलू के इस कारोबार से जुड़े हुए हैं, ये एक सोने पे सुहागा है आप लोगों के लिए। अभी रुक जाइए, अभी धैर्य रखिए। एक देखिए, अभी मैं आप लोगों को, हमारे प्रधान प्रधानमंत्री और हमारे मुख्यमंत्री क्या कहते हैं कि जो है मसाले चटकारेदार आराम आराम से देने चाहिए। एक साथ दे दोगे तो फिर आपको कोई नहीं पूछेगा। धीरे धीरे समय समय पर दीजिए। और जो लोग कह रहे हैं ना कि चुनाव कि चुनाव के बाद देखेंगे, सरकार ने निर्यात के रास्ते तो पहले ही खोल दिए। चुनाव के अलावा चुनाव तो आपका अप्रैल चल रहा है, मई और जून में मतगणना हो जाएगी, फिर तुम्हारे सपने अधूरे रह गए। सपनों की हवा एक अकेला सोनू चौधरी निकल रहा है, लेकिन इसमें कमी सिर्फ हमारे किसानों की, इतना निवेदन करने के बावजूद वीडियो शेयर नहीं करते हैं। और ये वीडियो किसान साथी ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करने लग जाएँ और ज़्यादा से ज़्यादा देखने लग जाए ना, तो निश्चित तौर पर उन किसानों के अंदर जागरूकता आएगी और किसान जो है अपने आलू के सही दाम भी ले लेंगे, चाहे वो किस कहीं के भी किसान सही। मैं अकेले उत्तर प्रदेश की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं ऑल इंडिया के किसानों की बात कर रहा हूँ, क्योंकि इससे करोड़ों किसानों का हित जुड़ा हुआ है आलू के वैश्विक निर्यात से। जब इतनी इतनी बड़ी क्वांटिटी में मालदीव जा रहा है, उससे भी लार्ज क्वांटिटी में बांग्लादेश लोडिंग के समय पर, और उसी उसी दौरान जो है साउथ में भी डिमांड है, तो आलू में तो भैया तीन हज़ार का कट्टे का आंकड़ा पार कर लिया इसी से, समझ लो तीन हज़ार रुपये प्रति कट्टा का तो आंकड़ा पार हो गया। अब ये लोग जो कि आलू नहीं खरीदे हैं या जो है ना आलू को खरीदना चाहते हैं, अब वो लोग उनके पेट में बहुत ज़ोर से दर्द हो रहा है। जैसे कहते हैं ना, भैंस के भैंस के ज्ञान बयान हार है और दर्द दूसरे के पेट में हो रहे हैं। तो यही बात है, किसान को आज अगर अच्छा पैसा मिल रहा है, किसान को अगर दो चार पैसे कम अच्छे मिल रहे हैं, तीन चार सालों से किसान घाटा उठा रहे हैं, अगर आज उन्हें तेरह सौ या चौदह सौ रुपये प्रति कट्टा या पंद्रह सौ रुपये प्रति कट्टा के कोल्ड स्टोर में दाम मिल रहे हैं, तो इन लोगों को रास नहीं आ रहे हैं। क्यों? क्योंकि इसमें हमारी कमी है। यदि हम सभी किसान एकजुट हो जाएं तो निश्चित तौर पर हर उस किसान का आलू तीन हज़ार रुपये प्रति कट्टा बिक जाएगा जो हमारे साथ जुड़े हुए हैं। और ये तभी संभव होगा जब सभी आप लोग एकजुट हो जाएं। और किसान साथियों देखो, मैं सीधा सीधा बोलता हूँ, अगर आज मेरा स्वास्थ्य गड़बड़ नहीं होता ना, तो जो कोल्ड स्टोरेज पे आज बोली लगी है वो बोली जो है तेरह सौ चौदह सौ पे जाके छूटती, जो अन्य कोल्ड स्टोरेज पे है। लेकिन यकीन मानिए कि जो है agra जैसे सिटी में जब पंद्रह सौ चल रहा है और यहाँ पर तेरह सौ पैंतालीस या चौदह सौ के सौदे हो रहे हैं, तो ये एक बहुत बड़ी उपलब्धि है कि चलो पचास सौ रुपये का ही तो अंतर है, लेकिन बिक तो रहा है। लेकिन इन लोगों ने मंसूबे पाले थे आठ सौ नौ सौ के, अब किसान साथियों, बहुत बड़ा खुशखबरी एक और मैं बता दूं, बंगाल में भी मैंने आप लोगों को पहले भी बता चुका हूं इस बारे में, और सभी बंगाल के किसान साथी इस बात का गवाह हैं। मैंने उनसे एक बात कहा था, आप बस चार पाँच दिन इंतजार कर लीजिए इकतीस मार्च की वीडियो में, और उसके बाद में आप लोगों के यहाँ पर जो है आलू के रेट ऊपर बढ़ेंगे और दिन प्रतिदिन बढ़ते चलेंगे। और आज देखिए संपूर्ण बंगाल में तेज़ी का माहौल है, कहीं पचास रुपये कट्टे पे बढ़ोतरी हुई है तो कहीं सौ रुपये कट्टे पे बढ़ोतरी हुई है। इधर पंजाब के पंजाब के किसान साथियों को भी मैंने यही कहा था कि पंजाब के किसान साथी भी धैर्य रखें, एक हफ्ते के अंदर आपके यहाँ पर भी आलू के रेट बढ़ेंगे। आज वहाँ पर पचास रुपये प्रति कट्टा तक के दाम बढ़ गए हैं। तो कुल मिला के जो हम कहेंगे वो पत्थर की लकीर मिलेगी, आज न कल आप लोगों के सामने आती है, क्योंकि हम आप लोगों के लिए काम कर रहे हैं। हम चाहते हैं कि आपको आपकी उपज का अच्छे से अच्छा दाम मिले। हम चाहते हैं यदि आपने आलू खरीदा है तो आपको उस खरीद का उससे भी बेनिफिट अच्छा मिले। लेकिन कुछ लोग अपनी नाजायज़ हरकतों से, हो सकता है वो किसी नाजायज़ औलाद हो, हो सकता है भाई, कह नहीं सकते ना, क्योंकि ऐसे लोग जो सिर्फ किसानों का गर्दन काटते हैं। आज हमारे Sadabad क्षेत्र में जो कि आलू का कारोबारी माना जाता था, किसानों को लूटता था, किसानों की माल पर डकैती डालता था, आज भयंकर एक्सीडेंट में सड़क में मिल गया। क्या कर ले गया? अरे काम ऐसे करने चाहिए जिससे मरने के बाद या मरने से पहले लोग कहें कि वो आदमी बढ़िया था, वो किसानों के हित में काम करता था। अब किसान साथियों, एक और बड़ी बात मैं आप लोगों को बता दूं, आज हमारे Sadabad क्षेत्र में सैंतीस सत्तानवे आलू के तेरह सौ पैंतालीस रुपये प्रति कट्टा के सौदे हुए हैं और तीन गाड़ी लोड हुई हैं। T L K cold storage private limited, block प्रमुख Sadabad, Chaudhary Bahadur Singh ji के कोल्ड से। और ये, ये बहुत बड़ी उपलब्धि है कि तेरह सौ पैंतालीस रुपये प्रति कट्टा में Sadabad जैसे क्षेत्र में, क्योंकि ये आलू का सबसे बड़ा हब और आलू का सबसे बड़ा गढ़ और राजधानी अलीगढ़ मंडल में कहा जाता है। यदि आज यहाँ पर इतना बड़े सौदे हो रहे हैं तो एक बहुत बड़ी उपलब्धि हो जाती है। और वहीं इसी क्षेत्र के विद्या देवी कोल्ड स्टोरेज की बात करें तो यहाँ से आज लगभग पैंतीस गाड़ियों की कोल्ड स्टोरेज से निकासी हुई है। एक ये भी एक बहुत बड़ा रिकॉर्ड बन जाता है। कल तक आपने किसी चैनल पर वीडियो चल रही थी पंद्रह गाड़ी की देखी थी, आज इसी कोल्ड में से तीस गाड़ियों की निकासी हुई है। तो इससे एक बहुत बड़ा भविष्य के द्वार खुल रहे हैं, भविष्य बन रहा है कि आलू में अब तेजी किसी का बाप नहीं रोक सकता है। हम तो भैया आर पार पे बैठे थे, आज किडनी में दर्द हो रहा है, किडनी स्टोन की वजह से, तब भी हम जो है इतनी ऊंची आवाज़ में बात कर रहे हैं कि डॉक्टर भी बोलता है कि भाई बंद करो, लेकिन आपके साथ कदापि अनर्थ नहीं होने दिया जाएगा यदि आप समय रहते चेत गए तो। और मैं आप लोगों से कह रहा हूँ, बार-बार ये प्रण कर रहा हूँ कि आपका आलू तेज बिकेगा, किसी की बातों में मत आइए। हल्का आलू भी, छिला हुआ आलू भी वो पंद्रह सौ रुपये प्रति कट्टा बिकेगा। लेकिन आप लोग आपके ज़रूरत है, बेचिए, मैं मना नहीं कर रहा हूँ, लेकिन जब ज़रूरतें नहीं हैं तो फिर यार रखा रहने दो, आलू में तेज़ी आनी है, तेज़ी लो यार, क्यों किसी के बातों में आ रहे हो? ऐसे लोग जिनका न तो घर पता, न बच्चों का पता, न पत्नी का पता, वो तुम्हारा आलू का भविष्य बता देंगे। इन लोगों को कुछ ठिकाना है? शराब पी के साले नाली में पड़े मिलते हैं या रोड एक्सीडेंट में सड़क में मिल जाते हैं। घर वाले ढूंढ रहे हैं कि आ रहा होगा हमारा हस्बैंड, क्या वो जो है अच्छी ये लाएगा, और हस्बैंड सड़क में मिले हुए हैं पीएम हाउस में। ऐसे लोगों के साथ यही होता है। और ये लोग इस आलू समाज, आलू किसान के लिए कोढ़ हैं और इनमें सबसे ज़्यादा होते हैं कोल्ड मालिक, और इनमें से भी लीचड़ होते हैं व्यापारी। इनकी औकात नहीं है कि साउथ की मंडियों की होड़ कर लें। और आज जब साउथ की मंडियां, जिस समय पर आप वीडियो देख रहे हैं, चेन्नई भी आज जो है बत्तीस रुपये पहुंच गई, चेन्नई मंडी बत्तीस पहुंच गई, मदुरई मंडी तीस पहुंच गई, तिरछी मंडी, कोयम्बटूर मंडी तैंतीस चौंतीस रुपये प्रति किलो में चल रही हैं। और यहाँ पर तो एक सीधा सीधा मैं कल भी आप लोगों को बता रहा हूँ, पचास किलो की, बावन किलो की तौल नहीं चलती है। यहाँ पर तौल चलती है चालीस के जी की, मन की तौल चलती है। अब आप ध्यान रखिए, आपसे बारह किलो एक्स्ट्रा लिया जा रहा है, साढ़े बारह किलो, साढ़े बारह किलो में तो अगर ढाई किलो काट दिया है तो वो भाड़े में चला गया, बाकी दस किलो पर पूरा राज एक छतरी चल रहा है। और यही वो कई वही कारण है कि आपसे सस्ती दरों पर आलू खरीदने के लिए ये मंसूबे पाले बैठे हैं। और इन इनके धूर्त लोगों के, इन किसान विरोधी लोगों के मंसूबों को सोनू चौधरी कामयाब कतई नहीं होने देगा, यदि आप लोग समय रहते साथ आगे तो। मैं दावे के साथ कह रहा हूँ, क्योंकि मालदीव इतनी बड़ी लार्ज क्वांटिटी में आलू जो है जा रहा है, श्रीलंका के लिए भी अभी थोड़ी मात्रा में है, लेकिन ये भी बढ़ के जो है आठ लाख मीट्रिक टन पर पहुंचना है, क्योंकि डोजियर भारत सरकार ने इसका भी जारी कर दिया। बस अहम सहमति होने की बाकी है, क्योंकि श्रीलंका जो जाएगा वो जो है रामेश्वरम से बंदरगाह, रामेश्वरम बंदरगाह से जाएगा, और मालदीव जो जाएगा वो कांदला से जाएगा। तो कुल मिला के आलू में बहुत असीम संभावनाएं हैं। ये जो आलू जितना भी जाएगा विदेशों में, वो सिर्फ राशन आलू जाएगा, और राशन आलू की देश भर में शॉर्टेज है। और कई लोग कह रहे थे कि इलेक्शन का इसका क्या प्रभाव पड़ेगा, इलेक्शन के बाद सरकार इसको कम कर देगी। अब पहले ही सरकार इसको निर्यात कर रही है तो कम कहाँ से कर देगी? बाहर से थोड़ी ना माली सरकार अपने बाहर और भेज रही है, मालदीव जैसे देश को भेजना शुरू कर दिया, ऑस्ट्रेलिया भी आलू, आलू जाएगा। तो सारी सारी जानकारी आपको मिलेंगी और आलू आपका तेज बिक के ही मानेगा, क्योंकि आलू राजा है, किंग ऑलवेज किंग होता है। और किसान साथियों, बड़ाई मैं स्वयं नहीं करता हूँ, मैं सीधा बताता हूँ कि अगर आज आलू तेज बिक रहा है ना, तो हम यूट्यूबरों की वजह से, अगर आलू में आज आपको कुछ फ़ायदा मिल रहा है तो इस सोनू चौधरी की वजह से। बाकी आप लोगों को तमाम ऐसी बातें बताते रहेंगे जिनका कोई लेना देना नहीं होता है। बाकी मैं आप लोगों को सीधा सीधा फंडा बता देता हूं कि आप लोग जो हैं अपने आलू के प्रति सचेत रहिए।
आलू के अच्छे रेट आप तभी ले सकते हैं जब आप लोग जो है हमारे द्वारा बताई गई बातों का अनुसरण करें। तो आपको लगता है, कई लोगों ने कहा था कि पहले जब हम कहते थे आठ सौ हज़ार रुपये से खेतों से आलू बिकेगा तो मरवा देगा। हमने कहा था कि कोल्ड स्टोरेज के गेट ग्यारह सौ बारह सौ खुलेंगे तब मरवा देगा। अगर आज हम क्या हमने दिखाया कि आलू जो है सोलह सौ रुपये प्रति कट्टा पार बिकेगा और आप बोले तो बोले ये मरवा देगा। अभी देखिए सीधी सी बात है, अभी दो हज़ार पार होने दीजिए, जब हम कहेंगे ना कि आलू चौबीस सौ रुपये प्रति कट्टा पार बिकेगा, देखेंगे तो मरवा देगा, लेकिन कोई नहीं मरेगा, मरेंगे ये। और वो मरेंगे किसकी वजह से? हमारी वजह से। जो ये लोग कह रहे हैं ना किसानों को मरवा देगा, वही अगर उन्हें दुनिया नहीं छुड़वा दी तो हमारा नाम सोनू चौधरी नहीं है। और हम इसी पर बैठे हैं, करो या मरो, सीधा सा फंडा है। किसान के ऊपर उंगली उठाओगे तो उंगली तोड़ दी जाएगी, आंख निकालोगे तो आंख नोच ली जाएगी, क्योंकि यहाँ पर सिर्फ किसान हित देखा जाता है, तुम्हारे जैसे भड़ुओं का भड़वागिरी नहीं की जाती है कि आलू का है नहीं दाना और जो है अपना कोई पता ठिकाना नहीं, और बात करते हैं आसमान से तारे तोड़ने की। तुम्हारी औकात तो हमें पता है कि तुम्हारी औकात कितनी है। किसानों को ज़्यादा मत भड़काओ, नहीं तो ध्यान रखना अगर किसान भड़के तो तुम्हारे घर से उठा के लाएंगे, क्योंकि आलू में जो तुम कर रहे हो ना, जो चौदह सौ पंद्रह सौ रुपये के दाम वापस आ रहे हैं और यहाँ पर जब किसानों को ग्यारह सौ या बारह सौ दे रहे हो, ये किसी से छुपी हुई नहीं है, चालीस किलो की तोल जाती है। अरे तुम सीखो टीएल के कोल्ड स्टोरेज वालों से, तेरह सौ पैंतालीस रुपये प्रति कट्टा में आलू बिक रहा है। तुम दूर तो सीखो उजरई वालों से, तुम सीखो शमशाबाद वालों से कि यहाँ पर जो है आलू की क्या स्थिति है। अरे किस हमने कोल्ड मालिक ऐसे ऐसे देखे हैं जो पैसे इसको अपने हाथों की धूल समझते हैं, कब आया पैसा कब गया। किसान है सुरक्षित तो हम सुरक्षित, हमारा सिर्फ किसान है हमारा, हम कुछ नहीं, हमारा हम किसान के और किसान हमारा। उनका कोल्ड स्टोरेज देख लिए निसंकोच पूरे साल भर चलता है और जो है किसानों को उसके अच्छे दाम मिलते हैं। किसान साथियों, आप लोगों के लिए वीडियो में मेरे साथ में इतना ही। मैं इससे ज़्यादा आप लोगों के लिए सेवा नहीं दे सकता हूँ क्योंकि मुझे बहुत ज़्यादा पेन हो रहा है। और आप लोगों से निवेदन मैं बस यही करूँगा, डंकी की चोट पर सोनू चौधरी कह रहा आलू करो या मरो, सीधी सी बात। आर या पार पे बैठा हुआ ये व्यक्ति तुम्हारे सामने कह रहा है या तो सोलह सौ रुपये पार कट्टा बिकेगा या चौबीस सौ रुपये प्रति कट्टा पार बिकेगा। अभी रुक जाइए, ऑस्ट्रेलिया के निर्यात की भी खबर धमाकेदार आप लोगों के बीच में आने वाली है। तब इन लोगों के अभी तो सीने पर मूंग डली है, अब तो सीधा पत्थर रखेंगे और बड़ा वाला जो बजरंगबली उठा के लाए थे लक्ष्मण जी को प्राण बख्शने के लिए। तो ऐसे में आप सतर्क रहिए इन लोगों से, इन बहरूपियों से, इन भड़वे लोगों से जो कि आप लोगों को तोड़ने का काम कर रहे हैं। और दिन और रात के ये चुनाव के बाद ये होगा या जुलाई के में ये होगा या अगस्त में ये होगा, कुछ नहीं होगा। यहाँ आपका सोनू चौधरी बैठा है, जब इतनी विकम विषम परिस्थितियों में आपके लिए वीडियो बना के दे रहा है अपने स्वास्थ्य को दरकिनार करते हुए, तो निश्चित तौर पर मानना कि ये सोनू चौधरी आपका आलू अगर चौबीस सौ रुपये प्रति कट्टा ना बिकवा दे तो आप समझ लीजिएगा कि ये कोई चीज़ है। लेकिन उसके लिए आप सबसे ज़्यादा चैनल पर जुड़िए और सब लोगों को दिखाइए कि देखिए सोनू चौधरी बता रहे हैं कि मालदीव जो है दो लाख मीट्रिक टन जो है आलू का निर्यात जो है भारत सरकार ने अनुमति दे दी है और अब आलू की तेज़ी को तुम्हारा बाप भी नहीं रोक सकता। और गर्व से कहो कि हमें सोनू चौधरी के साथ और हमें अपना आलू बेचना है चौबीस सौ रुपये प्रति कट्टा। अब किसी का बाप नहीं रोक सकता है, सोलह सौ रुपये प्रति कट्टा के दाम गए, अब बात करो चौबीस सौ रुपये प्रति कट्टा की। और निश्चित तौर पर यदि आपने ये प्रण ले लिया तो उसे किसी का बाप नहीं रोक सकता है। लेकिन माता रानी का जय जय हो जरूर कीजिएगा, क्योंकि चैत्र नवरात्रों के पहले दो तीन दिन पहले ये बहुत बड़ी खबर, धमाकेदार खबर आप लोगों के लिए माता रानी की कृपा से आई है। तो एक बार सच्चे मन से बोलिएगा, जय माता दी, जय माता दी, जय माता दी।